नमसकार आज की खास मुलाकात में सभी दर्शकों का मैं वीर सिंग स्वागतृदन डोस्तों हमारे जीवन में जनौरली ऐसा होता है कि लोक जो संकल्पना लेते हैं संभवता वो अपने लिए लेते हैं, अपने परिवार के लिए लेते हैं, या फिर अपने जीवन में कुछ अच्छा करने के लिए लेते हैं लेकिन आज हमारे बीच कुछ ऐसे अतीति उपस्थित हैं, जो अपने लिए कुछ करना नहीं चाहते हैं, जो कि दूसरों के लिए करना चाहते हैं, जनरली लोग अपने जीवन में कुछ अच्छा बनना चाहते हैं, लेकिन हमारे अतीति बनना नहीं, बलकि दूसरों के लिए कुछ करना चाहते हैं जी हां मैं आपको बता दू कि आज के हमारे अतीथियों का विशेश जो संकल्पना है वो सड़क दुरगटना मुक्त शहर हो ऐसी संकल्पना है और मुझे बड़ी खुशी होगी कि आज के हमारे विशेश अतीथि स्वैम अपना परिचह देंगे नमस्कार मेरा नाम गोविन है मैं आई रास्ते प्रोग्राम का मैरेजर हूँ और अई रास्ते नादपूर का मुर्किया लक्षा है नादपूर सिटी में एक्सिजन्स को रेडियोज करने का और हम अमारा पार्टनर्स है इंटेल ट्रिपलाइटी हाइदरबाद च्राराई ए आउसकार मैं राजवाग हूँ और रोडमार्क फांडेशन का मैं फांडर हूँ आई रास्ते प्रोजेक्ट के साथ में मैं रोड एक्सिदेंट डिजरस्टर मैरेजमेंट सेंटर सड़क दुरगटना मुक्त नाकपूर की संकलपना कर रहा हूँ तो दुरगटना ग्रस्तो मैं काम करता हूं राजु जी मैं सबसे पहले आपसे जानना जाता हूं कि सड़क आपदा परबंधन के किस तरीके से काम करता है तो यह उस चोग से जहां पे Black Spot है Black Spot से एक किलो मेटर चारो तरफ एक कि किलो मेटर यह से लोगों को रिजिस्टर करते हैं क्योंकि दुर्घटना रास्ते पर होती है तो सब से पहले heroin कर जाने वाले जो लोग होते है और इनका हम registration करके इनके एक समीति बनाते हैं यह समीति को बोड पर हम उनका अपत्ति व्यवस्थापन का बोड बनाते हैं उस बोड पर हम उनके नाम देते हैं मोबाल बबल डेते हैं वो उस चौक पर लगाते हैं और उसके नीचे फरस्टेट और साधारन या गंभिर दुरगटना ग्रस्तों को कैसे मदद करने चाहिए उनको हम प्रशिक्षन देते हैं इमर्जेंसी सेवा कैसे हमने हैं और दुरगटना ग्रस्तों को गोल्डन आर्स में हस्पिडल में कहीं से पहुंचाना है इसके हम प्रबंदन करते हैं और यह प्रबंदन ऐसा बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है और आज तक हमने करीब 8000 लोगों को मदद करी है जक्मियों को और करीब 500 लोगों की हम जान बचा चुके हैं जैसा कि आपने पताएगे भी तक आपने लगवार 8000 लोग जो दुरहतना ग्रश्ट हैं उनको अपने मदद किया है तो सभाविक सी बात है कि हम जानना चाहेंगे कि एक आध शौट में को उदाहरान दे सकते हैं जो पीसी के आपने मदद की हो यादगार रह गया हो तो कल ही जात में हमारे प्रनित मोहट नाम के सदस्य है और चीजभवन ब्लैक स्पॉट पर आगको दस साड़े दस बजी के करिब एकसिड़न हो गया और उन्होंने तुरंत उनको पता चलते ही वहां से उन्होंने एम्स होस्पिटल में उसको भरती किया उसकी जान पेची है उसके नरेंदर नगर जो ब्लैक स्पॉट है वह ब्लैक स्पॉट पर एक व्यक्ति चलते समय उसकी गाड़ी स्लीप हो गई गिर गया उसको पैर को जखम हो गई और वहां की चाय वाली जो महिला लेडी महिला है उसने और उनके साथ वाले लोगों ने मिलकर उसको मदद करी और हम नारा जो फर्स्टेट बॉक्स है उनके पास चाबी थी ऐसे सभी लोगों को हम चाबी देते हैं जो उसमें सदस्य होते हैं उहां से उन्होंने प्रतोंचार का साहीत निकाला उसको बैंडेज वगरे बांधा और फिर उसको उनके घर में उन्होंने पहुंचा दिया एसे लोगों को मदद करने वाले सामान्य जो लोग है या कभी डॉक्तर, इंजिनियर, वकील, झेता, अभिनाता अभिनेता इसे लोगों को मदद करते हैं और ये धन्यवाद के अपक्षक यह बिना करते हैं ज़ारों लोग पैयार होना चाहिए यह संकलपना है हमारे और ऐसे हम हमारा ये पैशन है और ये हम हमारे जिन्दगी हमने इसके लिए दी है पाचीस साल से ये काम कर रहे हैं और इसको सपोर्ट करके हमको आयरास्ते ने जो मदद करी है कि इस दुर्गटना आबदा प्रबंदन को आगे बढ़ाए उसके लिए आयरास्ते का काफी हम धन्यवाद क कोविन जी जो ये गुर्गटनाय हो रही है और जिस तरीके से मदद की जा रहे हैं लोगों दोरा इन सारी चीजों को आप किस मजरिये से लेखते हैं बिल्कुल अचा क्वेस्टन है लेकिन हम टेक्नोलोजी साइड से आ रहे हैं सो टेक्नोलोजी कैसा यूज करना है एक्सि कीया है कवने फूरा हार्ट प्लाग स्वाट में डिजास्टर मेनेजमेंट सेल इस और करने के बाद हमें वोरा वालनटीर्स को इंटर्व्यू किया है बात भी किया है इतना कुछ है तो सामानियों लोग है वो बिना कोई एक्स्पेक्टेशं के काम कर रहा हैं विक्टिम्स को कैसा हेल्प करना है लेने के बाद वो विक्टिम्स को हेल्प कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है इसलिए आपको बहुत खुश है एमर्जेंसी के लिए आई रास्ते का गौल है एक्सिरंग डिव्यूस करने का तो हम पूरी करने को बहुत पाइजा अभी है अप लोगों मतलब बसके अंदर क्या कर सकते हैं रोड के इंफल स्टेक्शन में तरु क्या कर सकते हैं छुछ क traditие तो फोर्थ की सज़ इसका संदेश क्या है हमको पूरा सिटिजन का सपोर्ट चाहिए और ड्राइविंग रूल्स फॉलो करना है रोड रूल्स ट्राफिक रूल्स वाइलेट नहीं करना है और उसके बाद विक्टिम्स को हेल्प भी करना है तो यह सब मिलकर हमको सक्सेसरे बहुत ज्यादा आने को चांस है राजुजी मैं आपसे जाना चाहता हूं इस तरीके साब ने मुझे भी बताया कि पांठेले वाले टपरी वाले बुट पॉलिश करने वाले पंचर वाले इस तरह कि जो अस्थानिक जो भी चोटे बोटे दु कर रहे थे तो आपको किस तरह के कांद भाव आया या फिर मतला कोई परिशानी गई वह कैसा हुनका रिस्पॉंस कैसा था इस सारी करते समय देखिए कि हम तो अभी बहुत प्लस में हैं कि अभी लोगों में काफी जंजागरूती हुई है मगर मैंने 25 साल पहले जो काम शु अगर किसे में उसके देथ हो गई तो सारा एलजाम मुझ पर आएगा हर एक लोगों की अपना अपना अनुभाव और अनुभा आ था तो कई लोग दुरगटना ग्रस्तों को मदद करने के लिए सामने नहीं आते थे तो ऐसे वक्त थंडी के दिन है तो थंडी के कड़कड़ाते थंडी में वह पड़ा हुआ है और लोग पुलेस आने की या एंबुलेस आने की रहा देख रहे हैं धूपकाला है गर्मी के दिन है तो रोड पर वो पड़े हुए है गरम रोड पर किसी उसको किसी कोई उठाने के लो मदद करने के लिए सामने नहीं रहा है सब देखने की भूमिका ले रहा है वो बोलते हैं कि पुलिस आएंगे पंचनामा करेंगे उसके बाद में सब होगा और वहां स इस्तिते में मैंने बहुत सारे लोगों को मरते हुए देखा तो इसलिए मैंने तय किया था कि ऐसा नहीं होना चाहिए और ऐसी यंत्रना देश में खड़ी होनी चाहिए जो दुरगटना ग्रस्तों को मदद करती है और धन्यवाद के अपेक्षा के पिना और सर्वे में पत करता था इनसे बातचित करता था तो केवल पांच से साथ परसेंट मुझे पॉजिटिव लोग मिलते थे बाकी तो सारे नेगेटिव मिलते थे उनकी प्रॉलम नहीं थी वो जो डर उनके मन में बैठा था वो और उस वक स्तिती भी वैसी थी तो ऐसे वक्त काम हमने शुरू अब ही जिस तरीके से हम खड़ा कर रहें आयरास्ते प्रजेक के साथ में मुझे लगता है कि कुछ ही दिनों में एक साल दो साल में अगर यह कंटिन्यू चला काम तो मुझे लगता है कि नागपूर यह देश का मॉडल वनेगा अमन जी जैसे अंचान लोगों को मदद करना तो इस वरे किन समस्याओं के किन चुनों को सामना अभी तक कुछ ऐसे चीज़े आई हैं जो आप लोगों ने किया हूँ कैसा लगता है यह सब करते हैं लोगो है हैं जो इंपने में कम्यूनिटी के लेवल है इन्योवेशन है के अन्जान लोग जो है जो एक पर हैं ऐत्न के पास है बिना अपनी फिक्र को कि गखते classify हैं और जो जान खत्रे में होती है उसको बचाते हैं तो यह वह बहुत अर्शारिय भी है और बहुत प्रेहना की कि कम्योनिटी वाले जोड़ते हुए बात परूंगा कि देश में दुरगतना होती है तो जो दुरगतना का कारण बन रहे हैं या बली पड़ रहे ह। तो वो देश की किसी पहीं के है कि सिसी एक किस зах Wild received ना कारण बने वाले हमारे बन्दू है दूर ना में बली पड़ने भी हमारे बन्दू है इसलिए इसको बोलते है वह दूर्गत्ना खुल को मदद करते समय होना चाहिए और यही बात हम देश को बताना चाहते हैं और उन लोगों को भी बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहिए जो एक अंजान वेक्ति को अपने आपकों सामने मदद करते हैं खास करके जिस टीम की आप जिकर कर रहे हैं उनका काम वाकई तारीफे का तो आज भी देखता हूं कि लोग चले जाते हैं जहांकर देखते भी नहीं है कि हो सकता कर आप बहुत सराहनी हैं अगर एक वी वैक्ति के मन में यह सवाल आ जायकि कि दुरगतना घ्रष्ट को बिना कि sulph एक्सपेक्टेशन के अगर वो मदद कर सकें तो मैं समझेंगा कि इस एपिसोड का और हमारे त्यूट्यू का बूलाना सफल हुआ खैर हम फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में खास मुलाकात में आप देखते रहें बीजिए